दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो फैमपे एप्लीकेशन पे हमने एक 18 वर्ष से कम के बच्चे का लाइव एक सक्सेसफुल अकाउंट क्रिएट करके दिखा दिया है। अगर आपको भी फैमपे एप्लीकेशन पे एक अकाउंट क्रिएट करना है तो अकाउंट क्रिएट करने से लेके फैमपे एप्लीकेशन को कैसे यूज करना है इसका पूरा प्रोसेस इस वीडियो में हम आपको लाइव करके दिखाने वाले हैं। सो इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक वॉच कीजिएगा। अगर आपका भी उम्र अठारह वर्ष से कम है तो आप फैमपे एप्लीकेशन पे बिना PAN card के सिर्फ आधार कार्ड का यूज करके अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। एंड एक बार आप अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको यूपीआई की सर्विस मिलती है जिसका यूज करके आप ऑनलाइन पैसे वगैरह का ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर आपको वर्चुअल एंड फिजिकल दोनों ही डेबिट कार्ड्स मिलते हैं जिसका यूज करके आप कैश विड्रॉल या फिर ऑनलाइन शॉपिंग वगैरह भी कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन से जब आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो आपको रिवॉर्ड पॉइंट्स भी मिलने वाले हैं। तो फिर चलिए अब फटाफट से फैमपे पे अकाउंट क्रिएशन का प्रोसेस समझ लेते हैं। अभी फैमपे ऐप में अपना एक अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फैमपे एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करेंगे then आप गूगल प्ले स्टोर पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे एंड यहाँ से आप फैमपे बाय ट्रियो एप्लीकेशन को सिंपली इंस्टॉल कर लेंगे। एक बार एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाता है then आप इसे सिंपली ओपन करेंगे। उसके बाद आपसे जो भी परमिशन मांगे जाएंगे सभी परमिशन को आप अलाउ करेंगे। अभी आपको मोबाइल नंबर बताना है, जिस भी मोबाइल नंबर से आप इस अकाउंट को ओपन करना चाहते हैं उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिल करके नीचे इस एरो वाले बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपने जो मोबाइल नंबर भरा है वो आपके मोबाइल फोन में ही लगा रहना चाहिए क्योंकि यहाँ पर वेरिफिकेशन होगा एंड उसमें रिचार्ज भी होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको वेरीफाई एसएमएस का नीचे ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर परमिशन को आप सिंपली अलाउ करेंगे। अभी आपके मोबाइल नंबर को एक बार एसएमएस सेंड करके वेरीफाई किया जाएगा एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है। अभी आपको नीचे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में आप जिसका अकाउंट ओपन कर रहे हो उसके आधार कार्ड के हिसाब से उसका क्या नाम है वो फुल नेम यहाँ पर एंटर करोगे एंड उसका डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर एंटर करोगे एंड उसके बाद नीचे नेक्स्ट करोगे। एंड आप देख सकते हो मैंने जिसका डेट ऑफ बर्थ एंटर किया उसका एज सत्रह वर्ष था एंड मेरा प्रोसेस यहाँ पर आगे बढ़ चुका है। नेक्स्ट पेज में आपसे लोकेशन का एक्सेस मांगा जाएगा तो आप यहाँ पर नीचे एनेबल एक्सेस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सिंपली लोकेशन के परमिशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद फाइनली यहाँ पर आपका एक यूपीआई आईडी जनरेट होकर के आ जाएगा जिसका यूज करके आप आगे ट्रांजेक्शन वगैरह कर सकते हैं। तो नीचे आपको let's go वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अभी आप फाइनली फैमपे एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन हो जाएंगे एंड इसके डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। अभी इस एप्लीकेशन को यूज करने से पहले आपको यहाँ पर केवाईसी करना होगा। उसके लिए यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं गेट वेरीफाइड का ऑप्शन मिला है स्कैन पे के नीचे, इस पे आप क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में आप देख सकते हैं दो स्टेप में आपका वेरिफिकेशन होगा। यहाँ पर नीचे आपको स्टार्ट वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज आपके सामने डिजी लॉकर का खुल के आएगा। यहाँ पर सिंपली आपको अपने आधार कार्ड का नंबर एंटर करके नेक्स्ट कर देना है। फिर आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर डाल के नीचे सबमिट करेंगे। अभी आपका ओटीपी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है एंड यहाँ पर आपसे आपके डिजी लॉकर अकाउंट का छह डिजिट का सिक्योरिटी पिन मांगा जाता है। आपने कभी डिजी लॉकर पे पहले अकाउंट क्रिएट किया होगा तो उसका पिन यहाँ पर आप डाल लेंगे। अगर आप पिन भूल चुके हैं तो यहाँ पर फॉरगेट पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके पिन को फॉरगेट करके दोबारा से नया पिन बना के यहाँ पर नीचे डन वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके आधार कार्ड से आपका डिटेल्स ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा। आप एक बार यहाँ पर वेरीफाई करेंगे एंड नीचे यहाँ पर अलाउ बटन पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आपका आधार वेरिफिकेशन सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है एंड उसके बाद आप इस वाले पेज पे रीडायरेक्ट हो जाते हैं। फर्स्ट स्टेप में आपका आधार कार्ड वेरीफाई हो चुका है। सेकंड स्टेप में आपको पैन कार्ड वेरीफाई करना है, लेकिन मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही आपको बताया कि यहाँ पर विदाउट पैन कार्ड भी आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सो अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है then नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा I don't have my PAN card, इस पर आप क्लिक करेंगे। मेरे केस में मेरे पास पैन कार्ड है तो मैं यहाँ पर वेरीफाई पैन वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा एंड उसके बाद यहाँ पर पैन कार्ड का नंबर डाल के नीचे कंफर्म कर देंगे। अभी आपका दूसरा स्टेप भी कंप्लीट हो जाता है एंड तीसरे स्टेप में आपको टेक अ सेल्फी का ऑप्शन आता है, यानी आपको अपना एक सेल्फी क्लिक करके अपलोड करना होता है। तो नीचे आपको टेक सेल्फी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड आपका फ्रंट कैमरा ऑन हो जाएगा एंड आप अपना एक सेल्फी क्लिक करके यहाँ पर अपलोड कर देंगे। जैसे ही आपका सेल्फी अपलोड हो जाता है यहाँ पर भी टिक लग जाता है एंड चौथे स्टेप में आपको डिजिटली साइन करना होगा। तो नीचे आपको ऐड डिजिटल सिग्नेचर का ऑप्शन मिलता है, इस पर आप क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आपके सामने एक बोर्ड टाइप का खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने उंगली से सिंपली डिजिटली साइन कर लेना है एंड नीचे कंफर्म बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका केवाईसी वेरिफिकेशन यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है एंड यहाँ पर आपके सामने your account is verified लिख करके आ जाता है। नीचे आपको व्यू बेनिफिट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस अकाउंट के जो भी बेनिफिट्स होंगे आपके सामने खुल करके आ जाएंगे। जैसे कि पहला बेनिफिट है कि दस हज़ार हर महीने आप यहाँ पर स्पेंड कर सकते हैं। उसके बाद इस अकाउंट से आप यूपीआई ट्रांजेक्शन्स वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलता है एंड यहाँ पर आप अपने फिजिकल डेबिट कार्ड का यूज करके अनलिमिटेड कैश विड्रॉल भी कर सकते हैं। एंड ये जो आप कैश विड्रॉल करेंगे उसके लिए आपको ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का चार्जेस देना होगा, यहाँ पर डायरेक्टली लिखा हुआ है। तो यहाँ पर इन सभी चीज़ों को पढ़ के नीचे डन बटन पे क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने एप्लीकेशन का डैशबोर्ड खुल करके आ जाएगा एंड अभी आपका केवाईसी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। ऊपर यहाँ पर आपको एक ऐड का आइकन मिलेगा, इस वाले आइकन पे आप क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना ईमेल आईडी वेरीफाई कर लेना है। तो यहाँ पर आपको ऐड ईमेल का ऑप्शन नीचे मिल जाएगा, इस पे आप क्लिक करेंगे एंड फिर आपको वेरीफाई विथ गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके फोन में जितने सारे ईमेल आईडी लॉगिन होंगे वो सारे देखने को मिल जाएंगे। आप जिस भी ईमेल आईडी से लॉगिन होना चाहते हैं उस ईमेल आईडी को सेलेक्ट करके लॉगिन हो जाएंगे एंड उसके बाद आपका ईमेल आईडी भी यहाँ पर वेरीफाई हो जाता है। जैसे ही आपका ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाता है आपका अकाउंट सक्सेसफुली फाइनली क्रिएट हो जाता है। अभी आप चाहें तो अपने अकाउंट में यहाँ पर पैसे ऐड कर सकते हैं। जितना भी पैसा आपको ऐड करना है वो अमाउंट आप यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद नीचे ऐड मनी पे क्लिक करके आप पैसे ऐड कर सकते हैं। फिलहाल मुझे अपने अकाउंट में पैसे ऐड नहीं करने हैं तो मैं डैशबोर्ड पे आ जाता हूँ। अब यहाँ पर आपका अकाउंट तो फाइनली क्रिएट हो चुका है एंड आप किसी को अगर यूपीआई पे पैसे सेंड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको पे यूपीआई आईडी वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे एंड जिसके भी यूपीआई आईडी पे आप पैसे भेजना चाहते हैं उसे आप पैसे भेज सकते हैं। पे कॉन्टैक्ट पे भी क्लिक करके आप पैसे भेज सकते हैं। अभी यहाँ पर अपना क्यूआर कोड और वर्चुअल डेबिट कार्ड देखने के लिए नीचे आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। Then यहाँ पर आप देख सकते हैं माई क्यूआर कोड का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपका क्यूआर कोड आपके सामने खुल करके आ जाएगा एंड इस क्यूआर कोड को किसी को भी दिखा के आप पेमेंट वगैरह एक्सेप्ट कर सकते हैं एंड जो भी पेमेंट इस क्यूआर कोड पे आएगा वो डायरेक्टली आपके फैमपे के अकाउंट में आ जाएगा एंड यहाँ से आप ट्रांजेक्शन कर पाएंगे। अगर आप अपने फैमपे के वर्चुअल डेबिट कार्ड को देखना चाहते हैं तो माई फैम एक्स कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसके अंदर आप अपने कार्ड के नंबर वगैरह को देख सकते हैं एंड इस नंबर का यूज करके आप डेबिट कार्ड से कोई ट्रांजेक्शन भी कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे आपको पे का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके डायरेक्टली अपने फैमपे अकाउंट से पेमेंट कर सकते हैं। एंड जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, जो भी आप पेमेंट्स वगैरह करेंगे इसमें आपको रिवॉर्ड्स भी मिलेंगे। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में नीचे कॉर्नर में आपको रिवॉर्ड्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करके अपने रिवॉर्ड्स वगैरह को भी कंट्रोल एंड ट्रैक कर सकते हैं। सो इस वीडियो में हमने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दिया है कैसे अगर आपका उम्र 18 वर्ष से कम है then आप फैमपे पे अपना एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं एंड कैसे यहाँ से ट्रांजेक्शन वगैरह कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर इस पर कमेंट कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।